Hare Krishna. Oh my God movie Bhagavad Gita perspective. Oh my God movie में जो टू जो मूवी है उसमें sex education के बारे में बहुत कुछ बताया है और वो एक युवक होता है जो आत्महत्या करने के प्रयास करता है, उसे टालने के लिए sex education को हमें फैलाना चाहिए, ऐसे बताया गया है। ये कहानी है एक ट्रेजिक है कि कोई छोटा सा कोई युवक बच्चा है, वो, वो आत्महत्या करने का प्रयास करता है और, और उसके पिता सारे समाज के खिलाफ जा रहे हैं, उसका अपने बच्चे के साथ जो हुआ वो वापस ना हो, इसके लिए ये एक तरह से हीरोइक है। और हाँ, जरूर कोई अगर आत्महत्या कर रहा है उसे टालने के लिए अगर कुछ ज्ञान देना जरूरी है तो ज्ञान देने में जरूर मदद करनी चाहिए। पर जो सोल्यूशन यहाँ पे बताया जा रहा है, क्या वो वास्तव में सोल्यूशन है, यह देखना है हमें। तो Bhagavad-Gita के आधार पर हम ये आत्महत्या का क्या कारण है, उसमें sex education से टालने में क्या भूमिका हो सकती है और उससे और अच्छी तरह से आत्महत्या टालने के लिए हम क्या कर सकते हैं, इन सब के विषय पर चर्चा करेंगे। और तो सबसे पहले भी बताया गया है कि वो जो बालक था, वो युवक था, वो किसी लड़के से संबंध जोड़ने का प्रयास कर रहा था, वो अपयश यश, यश नहीं मिलता है, फिर यश मिलता है, फिर जब यश मिलता है तो उसके मित्र उसको चिढ़ाने लगते हैं और फिर वो कहते हैं कि उसका जो रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है बहुत छोटा है, तो उससे उसको इनसिक्योरिटी होता है और फिर वो कुछ दवाई लेने का प्रयास करता है, उससे उसको कई बार बेहोश हो जाता है। उसको बता, उसको कोई बोलता है कि आप मास्टरबेट करोगे तो ऑर्गन बढ़ जाएगा, तो मास्टरबेट करने का प्रयास करता है, उसका वीडियो बनता है, लेते हैं उसके मित-, उसके कोई स्टूडेंट्स दूसरे, उसको वायरल कर देते हैं, उसकी उससे बेइज्जती हो जाती है, फिर उसको स्कूल से रस्टिकेट कर देते हैं और फिर वह आत्महत्या करने का प्रयास करता है। उसके बाद उसके पिताजी कोर्ट केस करते हैं कि उसे बचाए, तो और उसको बचाने के लिए sex education होना चाहिए। तो अभी sex education अगर होता तो sex education से एग्जैक्टली क्या, कैसे ये तरह सुसाइड प्रिवेंट होता था। Bhagavad-Gita में बताया गया है कि हर व्यक्ति को उचित कार्य करने के लिए बुद्धि होना जरूरी है। तो अठारहवें अध्याय के तीसरे श्लोक में बताते हैं कि प्रवृत्तिम च निवृत्तिम च कार्याकार्ये भया भये बंधम मोक्षम च या वेत्ति बुद्धि सा पार्थ सात्विकी। कौन सा कार्य हानिकारक है, कौन सा कार्य फायदाजनक है, वह समझने की बुद्धि हर व्यक्ति को होना जरूरी है। तो अगर कोई व्यक्ति खतरे में जा रहा है, उसको रोकने के लिए जो बुद्धि है प्राप्त करना है, वो देना एक सत्वगुण का लक्षण हो सकता है। पर अभी यहाँ पे अगर sex education की बात करनी है तो sex education से काफी डेंजर्स होते हैं जो आजकल के समाज में है, और इसीलिए उसको देना अधिक काफी समय परिस्थिति में जरूरी हो सकता है। खासकर छोटे बच्चे हैं आजकल, उनको उनका अब्यूज होता है, कोई ऐसे प्रिडेटर्स होते हैं, ऐसे लोग होते हैं जो छोटे बच्चों को अपने हवस का शिकार बनाते हैं। तो उनसे बचने के लिए छोटे बच्चों को समझाना कि अच्छा टच क्या है, बुरा टच क्या है, वह उसका sex education का देना है, तो वो तो अच्छा है, संरक्षण होता है उससे। और अगर बाद में जब बच्चे युवक बन जाते हैं तो तभी वो जब सेक्सुअली एक्टिव होने लगेंगे तो तभी उसमें क्या-क्या हेल्थ हजार्ड्स है, और ख़ास करके अगर वो कोई ऐसे ट्रीटमेंट लेते हैं जिससे कि उन लोगों को लगता है कि उनके शरीर के अंग और बढ़ जाएंगे और उसमें क्या खतरे हैं, तो जो डेंजर्स है उसमें, उसके बारे में जानकारी देना ज़रूरी है। तो उससे कम, कम से कम, कम से कम घातक परिणाम हो सकता है। तो अभी अगर कुछ sex education देना है तो फिर वो अच्छे, अच्छे टच बुरे टच के बारे में बात कर सकते थे इस मूवी में, और बात कर सकते कैस तरह से दवाइयाँ जो ली जाती है वो दवाइयों का कैसे, अ, सावधानी से लेना चाहिए, उससे काफी घातक परिणाम हो सकते हैं। पर उसकी जगह पे मूवी में पूरा यही जोर दिया है कि masturbation जो है वो पूरा नॉर्मल है, नेचुरल है, और यह शिक्षण हमें देना चाहिए सबको। तो अभी मान लीजिए अगर हम आर्ग्यूमेंट के लिए कहते भी है कि masturbation नॉर्मल और नेचुरल है, तो फिर उससे इस युवक का सुसाइड कैसे प्रिवेंट होता था? तो क्या उसको खुद इतनी गलती लग रही थी कि मैंने बड़ी गलती कर दी, उसको क्या उसको उसकी आत्मा, उसकी जो विवेक बुद्धि है उसको बहुत परेशान कर रही थी? वो तो वो कार्य करते जा रहा था, उसका खुद का उद्देश्य था कार्य करने के लिए। तो जब उसकी बदनामी हुई, जब किसी और लोगों ने वीडियो निकाल दिया, तो क्या वो लोग सोचते थे कि masturbation नेचुरल नहीं है? क्या वो लोग ये नहीं सोचे कि उनको एजुकेशन मिल जाएगा? तो अभी ये उसके बाद में क्या है, वो स्कूल को एजुकेशन देना है कि, कि आपको ऐसे बच्चे को इंस्टिगेट नहीं करना चाहिए, इसलिए अभी how will sex education prevent his suicide exactly? वास्तव में अगर जो ये जो सिनेरियो है, ये शायद 25 साल पहले भारत में अगर कोई masturbation करते हुए उसका वीडियो बनता था तो वो कंट्रोवर्शियल हो सकता था, और तभी तो मोबाइल फोन और फोटो नहीं थे वीडियो को बनाने के लिए, और तभी तो सोशल मीडिया नहीं था वायरल होने के लिए। तो आज के समाज में जो बताया गया है वो बहुत अनरियलिस्टिक है। masturbation तो कॉमनली होते रहता है और उसका वीडियो कोई लेगा, उसको वायरल बनाएगा, उससे स्कूल रेस्ट्रिकेट करेगा, उसके लिए ये एकदम अनलाइकली है होना। ये ऐसा है या कभी ऐसा प्रसंग होना अनलाइकली। तो अगर sex education देना है तो ऐसा एक अनरियलिस्टिक प्रसंग बनाकर फिर masturbation पे जोर देना, जो कि sex education में और बहुत कुछ एजुकेशन दे सकते थे, जरूरी है, उसका महत्व देखिए नहीं बताया है, किसी और चीज का ही बताया गया है। तो अभी इसीलिए अगर ये जो किसी को आत्महत्या नहीं करनी है तो क्या उसका सम, उसको क्या एजुकेशन देना चाहिए? वास्तव में ये बच्चे को, को जो आत्महत्या हुई, करने का प्रयास हुआ उसका, उसकी शुरुआत कहाँ से हुई? उसकी शुरुआत उसके इनसिक्योरिटी से हुई।
कि जब वो सोचने लगा कि मेरा, मेरे शरीर के अवयव कुछ कम है, तो उससे उसको इतना इनसिक्योर होने लगा, तो उससे वो सारा प्रयास करने लगा, उससे सारा ये कांड बाद में हो गया जो भी हुआ वो। तो अभी Bhagavad-Gita में बताया गया है कि हम सब वास्तव में आत्मा है, और जब व्यक्ति जो अना-, अविनाशी आत्मा है वह किसी भौतिक चीज से खुद को ज्यादा पहचान करा लेता है तो फिर वह इनसिक्योर हो जाता है। मान लीजिए कोई अपने पैसे से खुद की बहुत पहचान करता है तो उनका जो सेल्फ वर्थ है वो उनके नेटवर्थ के समान हो जाता है। और तो अगर उनका पैसा कोई स्टॉक मार्केट में चला जाता है, उनका बिजनेस चौपट हो जाता है, तो फिर उनको लगता है कि मेरे जीवन का अर्थ क्या है, मैं कौन हूँ, बेहतर मैं अस्तित्व ही नहीं करूँ। कोई अपने मार्क्स से विद्यार्थी पहचान कर सकते हैं, अच्छे मार्क्स नहीं मिले तो बोलते कि मैं, मैं जीवन का अंत कर दूंगा। तो ये जो मोह है to identify with that which we are not, जो चीज नहीं है उसे हम पहचान खुद, खुद की बहुत ज्यादा कर लेते हैं, तो उससे जो मोह होता है उससे सारे जो व्यत्यय होते हैं, आ, उससे सारे ऐसे उपद्रव जीवन में मच जाते हैं। तो अभी Bhagavad-Gita में कहते हैं कि हम सब में मोह है कि हम हमारे शरीर से पहचान करते हैं, पर यहाँ पे शरीर से ही नहीं, शरीर के एक अवयव से पहचान हो रही है। न केवल एक शरीर के अवयव से, शरीर के एक अवयव के एक ऑर्गन के साइज से खुद को आइडेंटिफाई कर रहे हैं। तो ये एक मोह है, और ये जो मोह को अगर निकालना है तो उसके लिए स्पिरिचुअल नॉलेज जरूरी है, स्पिरिचुअल एजुकेशन चाहिए, सेक्स एजुकेशन नहीं। स्पिरिचुअल एजुकेशन मतलब कि हम सब आत्मा है, और जो हमारे शारीरिक बाह्य अंत, बाह्य या शारीरिक जो फीचर्स है वो सब केवल एक शरीर के फीचर्स है, वो कोई इस जीवन में हमारे साथ रहेंगे, पर उनके द्वारा हम आत्मा जो है, जो अविनाशी है, जो पवित्र है, जो भगवान का अंश है, उसको कुछ फर्क नहीं पड़ता है। तो रियल सुसाइड प्रिवेंशन करना है हमको, तो फिर व्यक्ति को भी बताना है कि जिन चीजों में आपने अपने भावनाओं को लॉक कर दिया, इन्वेस्ट कर दिया है, उसे दूर निकालिए थोड़ा सा, उसकी पहचान आत्मा से कीजिए। तो यस, जरूर उसका आत्महत्या को प्रिवेंट करना चाहिए। करने के लिए जो ज्ञान देना चाहिए वो ज्ञान है स्पिरिचुअल एजुकेशन, सेक्स एजुकेशन नहीं। और जहां तक सेक्स एजुकेशन की बात है, उसे masturbation कहते कोई नेचुरल कहता है, क्या ये सही में नेचुरल है? क्या मतलब है नेचुरल का? तो अभी एक कॉल ऑफ नेचर होता है, कोई यूरिनेशन के लिए आता है, मूत्र करता है, तो तभी वो उसे खुद को कुछ स्टिमुलेट नहीं करना पड़ता है। पर यहाँ पे जब व्यक्ति मास्टरबेट करते हैं लोग, तो उनको अपने शरीर को स्टिमुलेट करना पड़ता है, फिर मन को स्टिमुलेट करना पड़ता है, शायद आंखों में कुछ देखते हैं, मन से कुछ कल्पना करते हैं। तो अगर ये पूरा नैसर्गिक नेचुरली है तो फिर यार इस सारी स्टिमुलेशन की जरूरत क्या है उसके लिए?
और अगर ये नेच-, नेचुरल है तो क्या मतलब है उसका? उसका से एक्सक्रीटरी ऑर्गन से हमारे यूरिन आता है, तो क्या जो स्पर्म है उसको उस-, उसकी तुलना कर सकते हैं? यूरिन तो एक वेस्ट प्रोडक्ट है, स्पर्म जो है उसमें पूरा एक नया शरीर की निर्मित के लिए जो पुष्टि करने के लिए जो चीजें हैं वो उसमें उपलब्ध होती है। उसमें न्यूट्रिटिव वैल्यू, न्यूट्रिशनल वैल्यू जो उसकी काफी ज्यादा है, तो क्या वो कंपेयर कर सकते हैं हम एक तरह से इस तरह से? और अगर हमें sex education देना भी है तो sex education बायोलॉजी का ही पिक्चर देना है तो वो होलिस्टिक पिक्चर देना चाहिए, उसका एक एथिकल डायमेंशन भी है, क्या सही है क्या गलत है। भले ही हम बोले धार्मिक, धार्मिक हम धर्म को नहीं मानते, ठीक है, फिर भी एक व्यवहारिक दृष्टि से सेक्स एडिक्शन एक बहुत गंभीर प्रॉब्लम है। अम, केन्स नाम के ऑथर है, उन्होंने आउट ऑफ द शैडो नाम का किताब लिखा है, उसमें कैसे सेक्स एडिक्शन के कितने सारे प्रकार है और ये और कितना भयंकर हो सकता है कभी-कभी वो बताया जाता है। और एक, एक ऐसे फिसलने का मार्ग है वो पहाड़ से नीचे गिरने के समान, उसकी शुरुआत कई बार masturbation से होती है, पॉर्न से होती है। और तो कोई अगर मास्टरबेट कर रहा है उसको बताते हैं इसमें पूरा नॉर्मल नेचुरल है, तो उससे कभी भी वो फिसल के कहाँ तक नीचे जाएगा, उसके को वो बहुत बड़ा खतरा है। तो ये खतरे के बारे में भी जानकारी देना जरूरी है। और कई बार जो भौतिकवादी लोग हैं, जिन्हें आध्यात्मिक रुचि नहीं है, धार्मिक रुचि नहीं है, वो भी अभी पाश्चात्य देशों में एक नो फैब मूवमेंट चालू हो गया है कि वो कहते हैं कि हम मास्टरबेट नहीं करेंगे, हम पॉर्न नहीं देखेंगे, जो पी में होता है पॉर्न, masturbation, ऑर्गेज्म, वो नहीं करने वाले हैं हम। क्यों? वो कहते हैं कि वो जब ऐसे कल्पना करते हैं जो पॉर्न देख के कि ये ऐसा ऐसा होता है वैसे होता है, वो कल्पना से उनका मन इतना बहुत ज्यादा उत्तेजित होता है कि व्यवहारिक जीवन में वो परफॉर्म नहीं कर पाते। वो, वो व्य-, कोई व्यवहारिक शारीरिक संबंध लेने में उनको कोई उत्साह शक्ति आती ही नहीं है और उसके कारण कोई संबंध नहीं होते, उसके कारण बच्चे नहीं होते हैं। तो ये स-, अभी खास करके पाश्चात्य देशों में जहाँ पे पूरा, अ, काफी हद तक sex education केवल है, पर लिबरल कल्चर भी है, वहां पे एक तरह से जो डेमोग्राफिक जो लोक संख्या है वो बहुत कम हो रही है। एक बार बहुत बड़ा खतरा आ गया है वो। कई कारण है, पर एक कारण यह है कि लोग संबंध ही नहीं रखते हैं ज्यादा, क्योंकि सब लोग काल्पनिक जीवन में जी रहे हैं। हम्म, तो काल्पनिक या अकेले भोग, अकेले कुछ नहीं भोग करने का प्रयास करें। तो ये सब व्यवहारिक रूप, व्यक्तिगत रूप से, सामाजिक रूप से जो खतरे हैं उसका भी शिक्षण देना जरूरी है। उसके बिना वो वन साइडेड है, किसी केवल नॉर्मल या नेचुरल है, ऐसे नहीं है। और ये masturbation नेचुरल है, ये बताने के लिए मूवी में ये भी बताया गया है कि किस तरह से हमारे वैदिक संस्कृति या वैदिक शास्त्र पहले बहुत लिबरल थे, पर अभी कुछ लोगों ने इसको कंजर्वेटिव कर दिया है।
तो इसके लिए तीन चीजें बताई गई है, तीन चार चीजें बताई गई। पहले काम सूत्र है, या फिर कई मंदिरों में कै-, कैसे चित्र होते हैं बाहर की, बाहर जो का, कुछ, कुछ वो एक भोग का कार्य कर रहे हैं, ऐसे दिखाया गया है। तो अभी कोई भी ट्रेडिशन है, कोई परंपरा है, उसको समझना है तो जो ट्रेडिशन के शिक्षक है, ट्रेडिशन के जो अनुयायी है, वो उस परंपरा में, उस ट्रेडिशन में क्या देखते हैं, उनकी, उनसे समझना चाहिए हमको। हाँ, कामसूत्र जो है वो वैदिक ग्रंथों में से एक महत्वपूर्ण एक ग्रंथ है, पर it is not by any means the most important book. कोई भी सबसे महत्वपूर्ण नहीं है, ज्यादा महत्व नहीं है। अभी जो, जो भी महान आचार्य रहे हैं, संत रहे हैं, पंडित रहे हैं, चाहे वो वैष्णव मार्ग में हो, रामानुचार्य हो, माधवाचार्य हो, चाहे वो अद्वैत मार्ग में शंकराचार्य हो, वेदांत के बाहर भी जो सांख्य सिखाने वाले ईश्वर कृष्ण हो, जो भी हो, ऐसे अनेक जो संत रहे, उन्होंने किसी ने ये नहीं कहा है कि आपको वैदिक शास्त्रों को समझना है तो आपको कामसूत्र पढ़ना, पढ़ना बहुत जरूरी है। ये कोई ज्यादा महत्वपूर्ण ग्रंथ नहीं है वैदिक शास्त्रों में। अभी उसका महत्व खास करके पाश्चात्य देशों में आ गया है, क्योंकि जो पाश्चात्य देश से जब, अ, ब्रिटिश लोग आए थे भारत में, तो उनमें से दो गुरु गट थे, ग-, अ, एक तो जो क्रिश्चियंस थे, तो वो हिंदुइज्म की निंदा करके लोगों को कन्वर्ट करने का प्रयास करना चाहते थे। तो वो कहते थे तुम्हारा धर्म कैसे धर्म है, उसके शास्त्रों में ऐसे, ऐसे अश्लील चीजें बताने वाले आपके ग्रंथ है, तो ये धर्म को आप छोड़ दो। और जो थोड़े रैशनलिस्ट प्रकार के लोग थे, जो क्रिश्चियन नहीं थे, उनके विरोध में थे, वो कहते, वो तो भोग करना चाहते थे और कहते अरे ये तो प्राचीन ग्रंथ है, इसमें भी भोग के बारे में बताया गया है, तो जो भोग करना है यह ये बहुत समय से चला आ रहा है, हम उसको करने को जस्टिफाई करने के लिए यूज करते हैं। तो पाश्चात्य देशों में जो भारत से ग्रंथ आते, प्राचीन ग्रंथ, उनमें से बहुत से लोग कामसूत्र को जानते हैं, पर भारत में उसको, भारतीय संस्कृति में, भारतीय, अ, इतिहास में, उम, उसके आध्यात्म में, उसके, अ, वैदिक शास्त्रों में ज्यादा, वैदिक शास्त्रों के सारे लाइब्रेरी में उसको बहुत ज्यादा महत्व नहीं दिया है। हाँ, काम एक अंग है, उसके बारे में आप बाद में चर्चा करने वाला हूँ। इस तरह से तो, तो उसको ज्यादा म-, अभी अगर आपको वैदिक शास्त्रों से देखना है तो केवल ये काम है उसके बारे में क्यों बता रहे हैं, काम सूत्र है और कितने सारे ग्रंथ हैं उसके बारे में क्यों नहीं बात करते हम। और जो मंदिर है, अभी मंदिर में एक जो आर्किटेक्चर होता है उसका एक उद्देश्य होता है, और वो क्या है कि जो ब्रह्मांड की एक प्रतिमूर्ति बनाना है। तो ब्रह्मांड में हम पृथ्वी पे है, पृथ्वी के ऊपर स्वर्ग है, स्वर्ग के ऊपर आध्यात्मिक जगत है। तो जो व्यक्ति आध्यात्मिक जगत जहाँ पे शाश्वत है, स्वर्ग के परे जो है वहां पे शाश्वत आनंद है। स्वर्ग में काफी बहुत सारा भोग है, उसमें अप्सराएं है और भौतिक सुख, भौतिक भोग भी वहां पे है। तो जो वैकुंठ लोग जाना चाहता है, जो भगवत धाम जाना चाहता है, उसे स्वर्ग के परे जाना जरूरी है।
और स्वर्ग के परे जाना मतलब स्वर्ग में जो प्रलोभन है उनकी ओर ध्यान न देते हुए उसके आगे जाना जरूरी है। तो जो व्यक्ति मंदिर में आते हैं, वैसे ही मंदिर के बाहर बाहर के इलाकों में कई बार जो स्वर्गीय भोग जो है उसके बारे में वर्णन होता है। तो व्यक्ति को अगर आध्यात्मिक प्राप्ति करनी है, भगवत प्राप्ति करनी है, तो वो भोगों से दूर रहकर सीधा जो भगवान का जो मंदिर है, उसका केंद्र है, जो वैकुंठ का प्रतिमूर्ति है, वहां पे जाना जरूरी है। तो इसीलिए कुछ मंदिरों में ऐसे भले ही ऐसे आर्किटेक्चर है, अभी उस पे कभी ज्यादा जोर नहीं दिया है। तो कहते हैं कि आप मंदिर में जो महान संत है, जो महान पंडित है, जो महान आचार्य है, उन्होंने ये नहीं कहा है कि आप मंदिर में जाओ और वो सब चीजें देखो। आप मंदिर में जाओ भगवान के दर्शन के लिए। यस, ये चीजों का एक प्लेस है वैदिक शास्त्रों में। वैदिक स्क्रिप्चर्स इंक्लूसिव है, बहुत से लोगों को अपनी अपनी जगह देते हैं उसमें। पर just because there is a place for them does not mean everything in all places is equal. कि सब जो इसके ऐसे कार्य के लिए भी कोई जगह है, ऐसे चित्रों के लिए या ऐसे ग्रंथों के लिए जगह है वैदिक शास्त्रों में, उसका मतलब ये नहीं कि सब चीजों का उतना ही महत्व है। तो वैदिक शास्त्रों में अभी चार पुरुषार्थ बताए गए, उनमें से एक है काम, पर काम जो है वो तीसरा है, धर्म, अर्थ, काम और फिर मोक्ष। तो वह काम का मतलब क्या है? क्या वो उससे कोई कह सकता है masturbation नॉर्मल है? ये बिल्कुल नहीं है। वैसे धर्म का मतलब केवल धार्मिक रीति रिवाज करना और भगवान पे श्रद्धा रखना नहीं है। धर्म का मतलब एक और है कि वास्तव में व्यक्ति को जो है नैतिक मूल्य सीखना है, जिम्मेदार बनना है। तो अगर बचपन में जब बच्चा बड़ा हो रहा है तो वो धार्मिक मूल्य सीखता है, व्यक्ति धार्मिक मूल्य सीखता है, उसके बाद में वो अर्थ कमाता है। अर्थ मतलब केवल पैसे नहीं, रिसोर्स मैनेजमेंट, जो जीवन के लिए रिसोर्सेज जरूरी है वह प्राप्त करता है। और फिर उसके बाद में काम पूर्ति होती है। उसके बाद में व्यक्ति विवाह करता है, विवाह करने के बाद संतान उत्पत्ति करता है और उसमें काम पूरा होता है। तो धर्म, अर्थ और काम, और इस तरह से अगर व्यक्ति करता है धर्म अर्थ करने के बाद काम, तो उसे थोड़ा इच्छा पूरी होती है। पर उससे क्या होता है, धीरे धीरे व्यक्ति को साक्षात्कार होता है कि जीवन में इसके परे भी कुछ होना चाहिए, और तभी वो व्यक्ति मोक्ष की ओर प्रयास करता है। तो Bhagavad-Gita में भगवान बताते हैं कि कई बार ऐसी संभावना होती है कि लोग मोक्ष को भूल जाते हैं और धर्म अर्थ काम उतना ही चाहते हैं। कामात्माना स्वर्ग परा ना अन्यद अस्ति इति वादिनः, कि ये का जो स्वर्ग में भोग है काम, उसके अलावा धर्म अर्थ इसका कोई उद्देश्य ही नहीं। धर्म का उद्देश्य कि अर्थ और काम प्राप्त करे। पर भगवान कहते हैं ये अविपश्चितः, ये ऐसा लोग है कि जो उनकी बुद्धि कम है बोलते हैं। तो यह धर्म के नाम पे भौतिकवाद आ जाता है। पर जैसे विज्ञान ने प्रगति की सत्रहवीं अठारहवीं शताब्दी में, और फिर वो जो भौतिकवादी संस्कृति उसके बाद में आई, वो सारे विश्व में भी आ गई, तो धर्म को भी निकाल दिया। फिर क्या रह गया, केवल अर्थ और काम रह गया। मतलब व्यक्ति नैतिक मूल्य, ज़िम्मेदारी सीखे या ना सीखे, ज़रूरी क्या है कि वह पैसा कमाए और भोग करे। और अभी तो क्या हो गया, अर्थ को भी छोड़ दो, केवल काम है। मतलब व्यक्ति सोचता है कि अभी मुझे किसी संबंध भी क्या जोड़ने की ज़रूरत है, मैं सिर्फ़ मूवीज़ देखूँगा, मैं पॉर्न देखूँगा और फिर फिर मास्टरबेट करूँगा और उसी से तो व्यक्ति कोई तो केवल काम की पूर्ति है। और अगर केवल काम की पूर्ति होती है, धर्म नहीं है, केवल अर्थ अर्थ नहीं है, अर्थ किसी से कहीं से मिल जाता है उसको कहीं से, पर वो केवल काम के पीछे पड़ा हुआ है, तो फिर ये बहुत ही इम्बैलेंस्ड है। और यह जो है Bhagavad-Gita में भगवान श्लोक उसमें OMG 2 में कोट किया है कि धर्म, भगवान कहते हैं कि मैं काम हूं, और कैसा प्रकार काम है, धर्मा अविरुद्धो भूतेषु कामोस्मि भरतर्षभा, जो धर्म के विरुद्ध में नहीं है वैसा काम। मतलब क्या है, उसका स्पष्टीकरण भगवान बाद में करते हैं कि प्रजनश्चास्मि कंदर्प। वो दसवें अध्याय में बोलते हैं कि कंदर्प मतलब जो पुरुष स्त्री में जो आकर्षण होता है, उस वो वो कौन सा आकर्षण भगवान कहते हैं मैं हूं, जब उससे प्रजन, उससे संतान उत्पन्न होती है तो वह मैं हूं। तो काम से जब संतान उत्पत्ति होती है वह भगवान है। तो ऐसे काम की, काम को धर्म अर्थ काम मोक्ष में बताया गया है, ऐसे काम, काम को एक रिस्पेक्टेबल प्लेस है। पर अभी जो अगर बायोलॉजिकल दृष्टि से भी देखते हैं हम, तो जो सेक्स है उसका उद्देश्य क्या है, उसका फर्स्ट नेचर की दृष्टि से, नैसर्गिक से दृष्टि से देख सकते हैं, वह है रिप्रोडक्शन, संतान उत्पत्ति करना। और दूसरा है पेयर बॉन्डिंग। पेयर बॉन्डिंग मतलब जो पुरुष और स्त्री साथ में आ रहे हैं उनमें एक बॉन्ड होना चाहिए, उनमें एक संबंध होना चाहिए। क्यों? क्योंकि अगर बायोलॉजिकल दृष्टि से भी देखते हैं हम, तो जो मानव की संतान है वो उनको काफी समय तक देखभाल करना पड़ता है माता पिता द्वारा। बाकी कुछ जानवर ऐसे उनका संतान तो आसानी से दूसरा कार्य करने लगते हैं, अपना अपना जीवन जीने लगते हैं, पर मानव के संतान को काफी समय से देखभाल उनकी होनी चाहिए। और वो देखभाल कैसे होगी? जब उनके माता पिता साथ में आएंगे। तो इसीलिए जो का, जो सेक्स है उससे पेयर बॉन्डिंग होता है, वो सेकंड पर्पस है। और पेयर बॉन्डिंग के एसोसिएट में विवाह वगैरह से होते हैं, जिससे कि वो फॉर्मल पेयर बॉन्डिंग हो जाए। फिर तीसरा है प्लेजर। हाँ, उसमें कुछ आनंद भी है, भोग भी है, पर वो तृतीय है उद्देश्य। तो अभी यहाँ पे जब कोई मास्टरबेट कर रहा है, कोई पॉर्न देखे मास्टरबेट कर रहा है, तो क्या कर रहा है उसमें तो रिप्रोडक्शन कुछ आता है, संतान उत्पत्ति नहीं है, कुछ पेयर बॉन्डिंग भी नहीं है, किसी और संबंध भी नहीं है, केवल, केवल, केवल काम है, धर्म अर्थ काम मोक्ष केवल काम है। और काम भी कैसे है? काम केवल भोग के लिए है। तो जो भो, काम भोग के लिए है, बिना संतान उत्पत्ति के उद्देश्य के, बिना धर्म के उद्देश्य के, वो भगवान नहीं कहते कि वो मैं काम हूं। जब व्यक्ति, व्यक्ति धार्मिक विवाह में संतान उत्पत्ति करता है तो क्या है, जो एक नया जीवन जब आता है वो एक चमत्कार है। वह चमत्कार जो भगवान की कृपा से आता है, तो जब पुरुष और स्त्री साथ में आते हैं तो तभी वह एक तरह से वो भगवान के लिए माध्यम बन रहे हैं एक नए जीव को इस जगत में प्रकट होने के लिए। तो वो जो, वो जो काम है वो धार्मिक है, वो उचित है, वो भगवान की भगवान का एक प्रकटी, भगवान के कृपा का एक प्रकटीकरण है। पर जो काम बिना किसी धर्म के, बिना किसी संतानोत्पत्ति के उद्देश्य से केवल काम की भोग के लिए किया जाता है, तो वो क्या कहते हैं भगवान? वो भगवान कहते हैं दुष्पूरेणानलेन च। कहते हैं कि वो ऐसी अग्नि है जो कभी बुझेगी नहीं। जितना आप भोग के लिए काम करेंगे उतना काम चल बढ़ते रहेगा और खुद को अंदर से जला, व्यक्ति को अंदर से जलाते रहेगा। ये कहते हैं महाक्षणो महापापमा विद्येनमिह वैरिणम। ये ऐसा काम है कि ऐसी काम वासना है ये व्यक्ति के बुद्धि को, व्यक्ति के चरित्र को, व्यक्ति के जीवन को, व्यक्ति के धनराशि को, सबको विनाश कर सकती है। वो इस जगत का शत्रु हो सकती है। तो कभी कभी ऐसा बताया जाता है, अभी इसी मूवी OMG में बताया गया है टू में कि ये भारत में जो जो कंजर्वेटिव values है, ये बहुत जैसे सेक्स पे नियंत्रण करना है बोलो वगैरह, ये सब जो है, यह मैकोले जो ब्रिटिश रूलर थे उन्होंने विक्टोरियन मोरालिटी दी थी, वो उससे प्रूडिशनेस, उससे बहुत ही वैसे बहुत ही कंजर्वेटिव, बहुत ही नियमबद्ध जो संस्कृति है वो वहां से आई है। अभी मैकोले ने तो Bhagavad-Gita नहीं लिखी है, Bhagavad-Gita में ही सोलहवें अध्याय में इक्कीस श्लोक में भगवान ने कहा है, त्रिविधम नरकस्येदम द्वारम नाशनमात्मनः, कि कामः क्रोधस्तथा लोभस्तस्मादेतत्त्रयं त्यजेत्। कि काम, काम क्रोध और लोभ ये जो है, ये तीनों जो है नरक के द्वार है, उनसे बचे रहो। तो ये शास्त्रों की ही शिक्षा है। और कोई कहता है, मतलब कोई लिबरल अपनी शिक्षा, अपनी जो विचार है, यहाँ पे masturbation सब कुछ ठीक है, वो बोलने के लिए वो क्या कह रहे हैं कि मैं शास्त्रों को असल, शास्त्रों के असली मर्म को जानता हूँ, और जो अभी कह रहे हैं कि हमें कुछ नियंत्रण रखना चाहिए वो शास्त्रों के मर्म को जानते नहीं है, वो अज्ञानी है, मैं ज्ञानवान हूँ, और जो ये तो परदेश से जो लोग आए हैं उनकी बातों को आप शास्त्र बता रहे हैं। तो this is sinister, जो धूर्त भाव है ये। ये भगवान कहते हैं कि ऐसी बुद्धि जो सही है उसके विरुद्ध में जो निष्कर्ष निकालती है वो बुद्धि तामसिक बुद्धि है। सर्वार्थान विपरीतांश्च बुद्धि सापार्थ तामसी अधर्मम धर्ममिति या मन्यते तमसावृतः। तो जो धर्म को अधर्म मानता है, अधर्म को धर्म मानता है, तमस से वो आवृत है, तो वो व्यक्ति जो है उसकी, उसके निष्कर्ष पूरे उल्टे आते हैं। तो जो वैदिक शास्त्रों में हाँ काम के लिए जगह है, पर काम का एक उद्देश्य है, और उससे निकाल के कुछ श्लोकों को लेके ऐसा जस्टिफाई करना या वैदिक शास्त्रों को मिसरिप्रेजेंट कर रहा है, और इससे ऐसे करने से काफी लोगों को खतरा भी हो सकता है, लोग सेक्स एडिक्शन में फंस सकते हैं। तो हाँ जरूर ये बात है कि हमें एक और बात कि हम नहीं चाहते कि कोई भी बच्चा किसी भी कारण ऐसे कैसे ऐसे किसी कारण से आत्महत्या करे, तो वो पर वो आत्महत्या टालने के लिए क्या करना जरूरी है?
और आध्यात्मिक ज्ञान देना है, न केवल बहुत एक sex education देना है कि masturbation is all right. और फिर एक और बात है, देखिए वहां पे ये उस व्यक्ति को इतनी बदनामी होती है, उसको शेम किया जाता है कि ये क्यों हुआ, क्योंकि हमारे समाज इतना कंजर्वेटिव है, लोग सेक्स तो करते हैं पर सेक्स के बारे में बात नहीं करते हैं, और जो कोई बात उसको, जो कोई ऐसे कार्य करता है उसको बदनाम कर देते हैं। पर वास्तव में जो बदनामी है वह केवल sex education चले जाने वाली है। अमेरिका में एक सीएनएन का एक बड़ा रिपोर्टर था, वह जूम मीटिंग में था अपने कलीग्स के साथ, और तभी उसने, उसको पता, उसको याद नहीं रहा कि उसका वीडियो कैमरा ऑन है, और तभी वह जूम मीटिंग में ही अपने कपड़े वो उतार के मास्टरबेट कर रहा था। जब उस बाकी सब मीटिंग में लोगों ने देख लिया तो दे वर डिस्गस्टेड, और उसकी भी बदनामी हो गई, उसको सस्पेंड कर दिया काफी समय तक। तो अभी कोई इनअप्रोप्रिएट कार्य, अनुचित कार्य करता है तो sex education क्यों ना हो जाए, उससे तो बदनामी तो होने ही वाली है। तो क्या is this a bad thing? क्या हम चाहते हैं कि अगर ये परफेक्टली नॉर्मल और नेचुरल है तो क्या हम चाहते हैं कि लोग अपने ऑफिस में आके ऐसा कार्य पब्लिकली करें? नहीं। कुछ चीजों की प्राइवेसी आपको करना भी है तो अगर कुछ ऐसे जगह पे कार्य कर रहे हैं वो अब सही नहीं है, तो उस शेमिंग जो है ये बुरी चीज नहीं है। तो कई अभी कुछ बीस, पंद्रह, दस पंद्रह साल पहले लोग पब्लिकली बहुत स्मोकिंग करते थे और फैशन में आ जाता था उसको, पर अभी पब्लिक स्मोकिंग तो काफी कम हो गया है। क्यों? क्योंकि एक तरह से ज्ञान फैल गया है कि पैसिव स्मोकिंग, मतलब एक व्यक्ति सिगरेट फूक रहा है, दूसरों को भी उससे खराबी, उससे उसके सेहत को खराबी होती है, उससे खराब होता है उनका, न केवल वो व्यक्ति पर दूसरे भी। तो इसीलिए पैसिव स्मोकिंग से दूसरों का सेहत खराब ना हो, इसीलिए लोगों को पब्लिक स्मोकिंग करने से रोका जाता है। तो ये केवल कायदा कानून से रोका नहीं जाता है। और कोई पब्लिक में स्मोकिंग कर रहा है तो सब लोग जो है उसकी एक तरह से डिसअप्रूव करते हैं, निंदा करते हैं उसके, उसको कोसते हैं। तो जो पब्लिक डिसअप्रूवल है, जो शेमिंग है, उससे जो हानिकारक व्यवहार है उसको भी रोका जा सकता है। और ऐसा ही जो masturbation है उसको जो है उसके कितने सारे खतरे हैं। तो शेमिंग ये चीज बुरी नहीं है, पर ऑफ कोर्स शेमिंग अगर इतना हो जाएगा, इतना मात्रा में हो जाएगा, इस तरह से हो जाएगा, तो फिर वो वो घातक हो सकता है। तो हम कह सकते हैं समाज को आप शेमिंग मत करो। समाज को परिवर्तन करना, कौन कौन सी चीजों से आप शेमिंग नहीं होने देंगे? क्या सब कोई भी चीज शेमिंग नहीं करना चाहिए उसके लिए? पर उससे बेहतर है कि व्यक्ति को अंदर से सुदृढ़ बनाओ, ताकि अगर कोई वो, वो ऐसा कार्य करे नहीं जिससे कि व्यक्ति व्यक्ति को शर्मिंदा होना पड़े। और अगर ऐसा कार्य हो भी जाए, अगर शर्मिंदा हो तो वो इतना हताश ना हो जाए कि खुद का खुद का जीवन अंत करने का प्रयास करे।
और इस तरह से व्यक्ति को सुदृढ़ बनाना है कि first don't do shameful acts and don't let shame make you suicidal. ये दोनों अगर करना है तो वापस हमें स्पिरिचुअल नॉलेज जरूरी है। आत्मज्ञान जितना होगा उससे शुद्धिकरण होगा, व्यक्ति ऐसे कार्य करेगा नहीं, और अगर ऐसे कार्य हो भी जाएंगे तो वो इतनी ग्लानि में नहीं फंसेगा कि वो खुद को विनाश करने का प्रयास करेगा। समझेगा ठीक है ये गलती हो गई, ये मेरा कंडीशनिंग है अभी, पर मैं आत्मा शुद्ध है, मैं आत्मा के स्तर पर जाने का प्रयास करता हूँ और फिर उससे मैं ऐसी चीजों से आगे भी जा सकता हूँ, परे जा सकता हूँ। तो इस, तो सारांश में इस, ये महत्वपूर्ण है, ये मूवी में बताया गया कैसे युवक आत्महत्या कर रहे हैं, और जो भी आध्यात्म करना, आध्यात्म, अगर आत्महत्या करने के लिए लगा हुआ है तो उसको टालना जरूरी है, पर टालने के लिए ज्ञान देना भी जरूरी है। पर कौन सा ज्ञान है? वह ज्ञान sex education के masturbation नॉर्मल है, उससे न तो उस व्यक्ति के लिए फर्क पड़ता था, न ही बाकी लोगों को फर्क पड़ने वाला है। आध्यात्मिक ज्ञान, ये हम आत्मा है, अविनाशी है, उससे फर्क पड़ेगा कि व्यक्ति के थोड़ा जग, जगत जीवन में थोड़ा ऊपर नीचे भी हो गया, बदनामी हो गई, तो उससे मैं आत्मा हूं से परे, उस ज्ञान से फर्क पड़ेगा। और masturbation पूरी तरह से नेचुरल नहीं है, स्टिमुलेट करना पड़ता है। masturbation से जो है, जो वह शब्द नहीं, वो कोई मूत्र के समान नहीं है, वो मूल्यवान चीज है जिससे जीवन की पुष्टि होती है। और उसके से, सेक्स, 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 तो अगर sex education देना है तो यही नहीं केवल masturbation नेचुरल है, पर masturbation से जो डेंजर्स जो होते हैं वो भी बताना जरूरी है। sex education अगर देना है तो जो बड़े बड़े डेंजर्स है, बच्चे को चाइल्ड अब्यूज हो सकता है, बच्चे ऐसे कार्य कर सकते हैं आजकल पॉर्न वगैरह देख के कि इससे वो हैजार्डस डेंजरस सेक्सुअल बिहेवियर में लग सकते हैं, से-, आ, कुछ सेक्स ट्रीटमेंट ले सकते हैं, तो उसके बारे में आप sex education दो, न केवल कि सब कुछ नॉर्मल है, नेचुरल है। उससे वास्तव में लोग सेक्स एडिक्शन में फंस सकते हैं, उससे व्यक्तिगत रूप में संबंध रखना उनके लिए मुश्किल हो सकता है व्यावहारिक दृष्टि से। तो अगर क्या शास्त्रों में ये बताया गया है कि ये काम नॉर्मल है सब कुछ? हाँ, काम काम शास्त्र है, का, का मंदिर में चित्र पर उनका उद्देश्य जो है वह ये नहीं कि यही करो और बाकी सब भूल जाओ आप। इसके ये एक स्टेपिंग स्टोन है, इससे आगे जाना है। शास्त्रों ने बहुत कुछ बताया है। तो धर्म अर्थ काम मोक्ष है, पर केवल आप धर-, पहले मोक्ष को भूल गए, फिर धर्म को भूल गए, अभी अर्थ को भूल के सिर्फ काम के पीछे लगे हुए हैं। तो यह जो है, यह कहते हैं भगवान नरक का द्वार है, यह हमारे आत्म विनाश कर देगा हमको। तो ऐसे, ऐसी चीज की कोई पुष्टि नहीं की है। तो हमें वास्तव में अगर जो आत्महत्या का प्र-, प्रिवेंशन करना है तो उसके लिए ज्ञान देना जरूरी है। सबसे महत्वपूर्ण ज्ञान है वो आध्यात्मिक ज्ञान जो Bhagavad-Gita से आता है, और जो स्पेसिफिक sex education है जिससे कि व्यक्ति खत-, खतरा करने वाले बर्ताव में नहीं जाएगा, वो भी एजुकेशन दे सकते हैं। पर जो प्रॉब्लम का जो असली कारण है उसको हमें एड्रेस करना है। अ, तो हम प्रार्थना करते हैं कि जो भी बच्चे अगर कभी आत्महत्या करने का विचार करें किसी भी कारण से, उनको आध्यात्म का ज्ञान मिले और वह इस प्रकार के बर्ताव से बच सके। हरे कृष्णा।